हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का doubtnut की इस क्लास में and a very good afternoon. तो आज बच्चों हम क्या पढ़ने वाले हैं? हम पढ़ने वाले हैं what is democracy and why democracy का लेक्चर नंबर वन, और आज हमारी Revision Series है, ठीक है। तो बच्चों इस चैप्टर को हम जो है बहुत ही अच्छे से रिवाइज करने वाले हैं, तो रिवाइज करना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। चलिए सबसे पहले जो है बच्चों, हाँ जी आगे चलते हैं और यहाँ पर हमारी क्लास टेंथ के लिए, यानी कि बच्चों आप लोगों के लिए जो भी क्लास टेंथ में जाओगे उनके इंग्लिश मीडियम के बच्चों के लिए एक वीआईपी कोर्स शुरू कराया जा चुका है। बच्चों इस कोर्स के अंदर बोर्ड एग्जाम्स में अच्छे मार्क्स लाने के लिए ना पूरी तैयारी कराई जाएगी। साथ ही में एक साल का कोर्स है और साइंस, मैथ्स, इंग्लिश और SOCIAL SCIENCE ये सारे ही सब्जेक्ट्स आपको इसमें अवेलेबल कराए जाएंगे। तीन क्लासेस होंगी बच्चों, दिन के और हफ्ते के छः दिन क्लासेस होंगी। साथ ही में होमवर्क, नोट्स, स्लाइड्स और टेस्ट, ये सारी चीज़ें होने वाली हैं। और बच्चों weekly motivation, guidance session, reference book, previous year questions, important question bank, ये सारी की सारी जो चीज़ें हैं ना आपको इस कोर्स के अंदर प्रोवाइड कराए जाने वाले हैं। अब बच्चों ये कोर्स जो है बेस्ट क्यों है? क्योंकि इसमें जो है ना टॉप टीचर्स आपको पढ़ाएंगे। उसके बाद बच्चों डाउट क्लियरिंग के लिए इतनी सारी चीज़ें आपके पास अवेलेबल हैं, प्रैक्टिस होगी इन सारी ही homework, important questions, previous year questions के थ्रू। ऊपर से बच्चों डुअल टीचर क्लासेस हैं, एक टीचर तो क्लास ले ही रहा है और दूसरा टीचर जो है लाइव जब आप जो है ना कमेंट्स करोगे उन कमेंट्स का रिप्लाई देगा उसी समय पे। और बच्चों क्लासेस जो हैं आपको 480 classes with teacher slides and daily homework provide कराई जाएंगी और गाइडेंस सेशंस तो होंगे ही साथ में। उसके बाद बच्चों यहाँ पे मीट your Teachers को भी देख लेते हैं हम लोग। तो यहाँ पे physics, chemistry, biology, maths, English और SOCIAL SCIENCE के टीचर्स मौजूद हैं, तो आप सभी को जानते ही हैं। और अगर बच्चों आपको कोर्स के बारे में कोई भी और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आपको इस दिए गए नंबर पे कांटेक्ट करना है zero one two four seven one five eight two five zero. और बच्चों कमेंट भी कर सकते हो, ठीक है। चलो अभी जो है एक पोल आएगा आपकी स्क्रीन पे और आपको बताना है कि क्या आप class tenth board VIP course को ज्वाइन करने के लिए इंटरेस्टेड हैं। फटाफट से बता दीजिए। चलिए चलिए बच्चों आगे चलते हैं और हम जो है यहाँ पे मीट your teacher की भी बात कर लेते हैं। तो बच्चों मेरा नाम है उज्ज्वला और मैं आप लोगों को SOCIAL SCIENCE पढ़ाती हूँ, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं बच्चों और यहाँ पर जो है ना आज हम इस चैप्टर को Important Questions के थ्रू रिवाइज करने वाले हैं, हमको पता है, लेकिन बच्चों सबसे पहले हम क्विज अटेम्प्ट करेंगे। तो एक बेसिक सा क्विज है, बहुत ही ईजी सा क्विज है, इसको अटेम्प्ट कर लेते हैं। फिर ज़रा देखेंगे कि चैप्टर में कौन-कौन सी चीज़ें थी, अभी आगे कैसे जाना है, ठीक है। चलो पहला क्विज है, बहुत सारे क्विजेज आएंगे लेकिन अभी पहला वाला अटेम्प्ट करते हैं। DEMOCRACY जो है it must be based on one party system, free and fair elections, choice from only the ruling party या फिर ऑल ऑफ द अबव। बच्चों फटाफट से जो है अपने आंसर्स दे दीजिए और फिर हम लोग इसको डिस्कस कर लेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, how do democracies allow us to correct our own mistake? कि how does a democracy allow us to correct our own mistakes? अपनी गलतियां सुधारने का मौका हमको DEMOCRACY कैसे देती है बच्चों? तो मिस्टेक्स जो हैं वो जो है छुपी हुई होती हैं, उनको चेंज नहीं करा जाता है। Re-electing same government, same government को ही री इलेक्ट कर देते हैं और फिर मिस्टेक्स अपने आप करेक्ट हो जाती हैं। रूलर्स जो है चेंज करे जा सकते हैं या फिर नन ऑफ द अबव। चलो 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 हम जो है डिस्कस कर लेते हैं। तो बच्चों DEMOCRACY हमको हमारी मिस्टेक्स करेक्ट करने का मौका कैसे देती है? क्योंकि बच्चों DEMOCRACY के अंदर हम जो है ना क्या कर सकते हैं, अगर हम किसी रूलर से या फिर किसी पार्टी जिसका जो है रूल चल रहा है उससे नाखुश हैं तो हम उनको क्या कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। तो ऐसे हम अपनी मिस्टेक्स को बहुत ही ईजिली करेक्ट कर सकते हैं। तो ऑप्शन सी जो है एकदम सही ऑप्शन है। और बच्चों यहाँ पे पूछा गया था DEMOCRACY कौन सी चीज़ पे बेस्ड होनी चाहिए। तो बच्चों हमको पता है कि DEMOCRACY के अंदर फ्री एंड फेयर इलेक्शंस होने चाहिए, एक बहुत ही एसेंशियल फीचर है DEMOCRACY का। तो बच्चों जब भी हम DEMOCRACY की बात करते हैं तो हमको पता है कि जो DEMOCRACY शब्द है हमेशा एक, अ, फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट बताते हैं जिसको हम बोलते हैं कि it is by the people, of the people, for the people. बचपन से सुनते हुए आ रहे हैं, by the people, for the people, of the people. लोग जो हैं, लोगों की गवर्नमेंट होती है, लोगों के लिए गवर्नमेंट होती है और ठीक है लोगों ने ही बनाई है वैसी गवर्नमेंट होती है। ठीक है बच्चों, सिंपल सी डेफिनेशन है, सिंपल सी बात है। लेकिन बच्चों यहाँ पर ना एक जो है ना बात आती है कि आप इसी डेफिनेशन को लिखोगे और DEMOCRACY को आपने अच्छे से डिफाइन कर दिया है इस डेफिनेशन के थ्रू, नहीं, ये जो डेफिनेशन है बहुत ही ज़्यादा लिमिटेड है। तो बच्चों DEMOCRACY एक, अ, फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है जहाँ पे जो रूलर्स हैं उनको कौन इलेक्ट करता है, उनको लोग इलेक्ट करते हैं, पीपल इलेक्ट करते हैं। ठीक है, तो it is a form of government where the rulers are elected by the people. ये बहुत ही सिंपल सी डेफिनेशन है बच्चों, लेकिन आपको पता चलेगा कि बहुत सी ऐसी जगहें होती हैं जहाँ पे रूलर्स को जो है लोग इलेक्ट नहीं करते हैं बच्चों, इलेक्ट करने का जो है राइट ही नहीं दिया जाता है, तो कैसे करेंगे।
उसके बाद बच्चों जब हम DEMOCRACY के फीचर्स की बात करते हैं तो हमको पता चलता है कि बच्चों यहाँ पे रूलर्स होते हैं, ठीक है। रूलर्स कौन होते हैं? तो जो भी लोग जिनके पास डिसीजन मेकिंग पावर आ जाती है, ठीक है, जो लोगों के बिहाफ पे रूल करते हैं। इलेक्शन होता है बच्चों, डेमोक्रेटिक इलेक्शन होता है, फ्री एंड फेयर इलेक्शन होना चाहिए। उसके बाद बच्चों लोग कौन होते हैं? लोग होते हैं सिटीजन्स, ठीक है बच्चों। और फिर साथ ही में फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होती है DEMOCRACY, बहुत ही सिंपल सी बात है। तो बच्चों मेजर डिसीजंस जो होते हैं एक DEMOCRACY के अंदर वो कौन लेता है? वो लेते हैं हमारे इलेक्टेड लीडर्स, यानी कि जो रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं, ठीक है बच्चों। तो मेजर डिसीजंस तो यही लोग लेते हैं। साथ ही में बच्चों अगर हम लोग बात करें, हम्म, free and fair electoral competition होता है, ठीक है बच्चों। तो हर किसी पार्टी को मौका मिलता है कि वो जो है इलेक्शंस में भाग ले सके, और बच्चों कैंडिडेट्स भी आते हैं। और जब हम वोट करने जा रहे हैं तो इसका मतलब यही है कि हर कोई जो है ना मतलब, अ, वोट देकर आएगा अपने फेवरेट कैंडिडेट को, अपनी फेवरेट पार्टी को, और उसके बाद एक बहुत ही फेयर तरीके से रिजल्ट्स काउंट होंगे, देखेंगे मेजॉरिटी वोट्स किसको मिले हैं और वो इंसान या पार्टी जो भी है जीत जाएगी, ठीक है बच्चों। उसके बाद one person one vote one value, कोई गरीब है कोई अमीर है, उस, अ, किसी भी इंसान का बच्चों, चाहे वो किसी भी रिलीजन को बिलोंग करता है, किसी भी कास्ट को बिलोंग करता है, किसी भी कलर को बिलोंग करता है, कोई फर्क नहीं पड़ता है, हर किसी इंसान का एक ही वोट है और उस वोट की, हर वोट की एक ही वैल्यू है। तो ऐसा नहीं है कि कोई अमीर है ना तो उसके वोट की वैल्यू सिक्सटी परसेंट है, गरीब के वोट की वैल्यू बीस परसेंट है, ऐसा नहीं है, ठीक है। सबके वोट की एक ही वैल्यू रहेगी। उसके बाद बच्चों हम देखते हैं क्या, हम देखते हैं कि rule of law and respect for rights, ठीक है बच्चों। तो एक तरह से गवर्नमेंट भी अगर हम उसको इलेक्ट कर रहे हैं तो गवर्नमेंट का ये मतलब नहीं है कि गवर्नमेंट किसी भी हिसाब से ना रूल करती चली जाएगी, गवर्नमेंट में कोई कंट्रोल नहीं लगेगा। तो बच्चों गवर्नमेंट को भी राइट्स को एक्सेप्ट करना पड़ेगा, राइट्स को रिस्पेक्ट करना पड़ेगा, उसके हिसाब से चलना पड़ेगा, लोगों के राइट्स को रिस्पेक्ट करना पड़ेगा। और ऐसा नहीं है कि गवर्नमेंट आगे लोगों के राइट्स छीन सकती है, बिल्कुल भी नहीं, ठीक है बच्चों। उसके बाद हम बच्चों जो है, अ, इस चैप्टर को ख़त्म करते हैं और यहाँ पे मतलब एक तरह से जो हमने समराइज करा है, ठीक है, उस समरी को ख़त्म करते हैं और हमें पता चलता है कि रूलर्स जो हैं वो लोगों द्वारा इलेक्ट किए जाते हैं, वही मेजर डिसीजंस लेते हैं। इलेक्शंस जो है लोगों को एक फ्री एंड फेयर अपॉर्चुनिटी देती है कि वो अपने रूलर्स को चेंज कर सके। साथ ही में बच्चों सारे लोगों को ये अपॉर्चुनिटी इक्वल बेसिस पे अवेलेबल होती है, ठीक है, हर किसी के पास सेम ही अपॉर्चुनिटी है। और बच्चों हम देखते हैं कि जो गवर्नमेंट है उसके, अ, पावर्स पर भी रोक लगा रखी है, किसने? हमारी कॉन्स्टिट्यूशन है, लोगों के राइट्स ने, ठीक है बच्चों। तो गवर्नमेंट इन राइट्स को हैम्पर नहीं कर सकती है।
I hope आप सभी को बात समझ में आ गई। फिर हम वाई DEMOCRACY की बात करते हैं तो वहाँ पे हम देखते हैं कि हमने DEMOCRACY को चूज क्यों करा है, तो उसके कुछ बेनिफिट्स देते हैं और फिर कुछ, अ, उसके जो है नुकसान भी बताते हैं कि arguments against democracy and arguments for democracy. तो एक जैसे डिबेट होती है उसमें अगेंस्ट और फॉर बोलते हैं ना, उसी तरीके से यहाँ पे भी बोलते हैं बच्चों, ठीक है। तो यहाँ बात समझ में आ गई है ना हर किसी को। चलो चलो बच्चों, फिर ब्रॉडर मीनिंग ऑफ DEMOCRACY के बाद जो है चैप्टर खत्म हो जाता है। अब हम जरा अपना फर्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पे पूछा गया है कि DEMOCRACY क्या होती है और नॉन डेमोक्रेटिक कंट्रीज के हमको क्या करना है, एग्जाम्पल देने हैं। तो बच्चों अभी मैंने आपको बताया DEMOCRACY की डेफिनेशन आप लोग लिख लोगे। DEMOCRACY का मतलब होता है it is a form of government, ठीक है। यहाँ पे हम्म, एक ऐसा फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होता है जहां पे बच्चों leaders are elected by the people, लोग लीडर्स को इलेक्ट करते हैं। अब बच्चों नॉन डेमोक्रेटिक कंट्री के एग्जाम्पल जब पूछे हैं, ठीक है, नॉन डेमोक्रेटिक कंट्री के जब आप लोगों ने एग्जाम्पल पूछे हैं तो यहाँ पे देखिए हम देखते हैं बच्चों म्यांमार की जब हम बात करें तो वहां पे क्या है, आर्मी रूलर्स हैं, the army rulers of Myanmar. इनको जो है they are not elected by people. तो बच्चों इनको ऐसा नहीं है कि कोई इलेक्शंस कराए गए हैं, नो, हम्म, यहाँ पे not elected by the people, ठीक है, लोग इनको इलेक्ट नहीं करते हैं बच्चों, तो ये एक तरह से खुद से ही लीडर बने पड़े हैं, इनको कोई इलेक्ट नहीं कर रहा है, ठीक है बच्चों। एंड लोगों का कोई भी पॉइंट ऑफ व्यू, लोगों की कोई बात मानी नहीं जाती है, लोगों का कोई से ही नहीं है गवर्नमेंट के डिसीजंस पे, गवर्नमेंट की एक्टिविटीज को इन्फ्लुएंस वो बिल्कुल भी नहीं कर रहे हैं, ठीक है बच्चों। तो एक तो ये एग्जाम्पल हो गया, दूसरा हो गया चिली। चिली की अगर बात करें तो यहाँ पे हम देखते हैं कि पिनोशे जैसे यहाँ पर क्या रहते हैं, डिक्टेटर्स रहते हैं यहाँ पे बच्चों। डिक्टेटर्स क्या होते हैं, एक ही रूलर होता है जो जिसके पास एब्सोल्यूट पावर होती है, किसी भी तरह से वो पावर अपनी एक्सरसाइज कर सकता है। फिर बच्चों यहाँ पे हम एक और जगह की बात करते हैं, सऊदी अरेबिया। सऊदी अरेबिया का नाम बच्चों आपने सुन रखा होगा, सऊदी अरेबिया और नेपाल। नेपाल भी एक टाइम पे ऐसे ही था, ठीक है। यहाँ पे क्या किंग रूल करा करते थे और ठीक है जो भी रॉयल फैमिली के लोग होते थे, किंग वगैरह राजा वगैरह, वही रूल क्या करते थे। I hope बात समझ में आ गई है। तो बच्चों ये सारी हमारी नॉन डेमोक्रेटिक कंट्रीज के एग्जाम्पल्स हैं। चलिए आगे चलते हैं हम लोग, और यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रखा है कि mention the essential features of a democracy. तो बच्चों जब हम DEMOCRACY की बात करते हैं तो कुछ ऐसे फीचर्स हैं जो किसी भी कंट्री को एक डेमोक्रेटिक कंट्री बनाएंगे, राइट। कुछ ऐसे फीचर्स होते हैं, की फीचर्स, ठीक है बच्चों। देखिए सबसे पहला फीचर है कि फाइनल डिसीजन मेकिंग पावर जो है, फाइनल डिसीजन मेकिंग पावर किसके पास रहेगी? तो बच्चों ये ना उन लोगों के पास रहेगी those who are elected by the people. तो बच्चों हम लोगों ने जिसको इलेक्ट करा है, अपना रूलर चूज करा है, अपने रिप्रेजेंटेटिव्स के तौर पे चूज करा है, उन्हीं लोगों के पास डिसीजन मेकिंग की पावर रहेगी कि किस तरह से डिसीजंस लेने हैं, ये वही डिसाइड करेंगे। ठीक है बच्चों, उसके बाद फ्री एंड फेयर इलेक्शंस। तो बच्चों एक तरह से फ्री एंड फेयर इलेक्शंस का ये मतलब है कि अगर अभी कोई पावर में है तो उसका पूरा का पूरा चांस है उन लोगों का भी कि वो जो है इलेक्शंस में हार सकते हैं, राइट। फ्री तरीके से इलेक्शन होंगे, फेयर तरीके से इलेक्शन होंगे, कोई भी गलत मीन्स नहीं यूज किए जाने चाहिए इलेक्शन के समय पर। और बच्चों जो पावर में है उनका, उनके पास पूरा चांस है कि वो इलेक्शंस हार सकते हैं। ठीक है, ऐसा नहीं है कि अगर कोई पावर में है तो अब वो एक बार ही इलेक्ट हो गया तो वो पावर में ही रहेगा जिंदगी भर, नहीं, बिल्कुल भी नहीं, ऐसा नहीं है बच्चों। हम जो है रूलर्स को चेंज भी कर सकते हैं अगर हमको पसंद नहीं आते हैं वो इलेक्ट करने के बाद भी। ठीक है बच्चों, तो बात यहाँ पे समझ में आ गई है। उसके बाद ईच एडल्ट, हर जो है बच्चों एडल्ट सिटीजन कितना 18 साल से ऊपर जो होता है उसके पास क्या है, उसके पास है बच्चों one vote, one vote, one value. एक वोट हर किसी के पास होगा और उस हर वोट की एक ही वैल्यू रहेगी, मैंने बताया था आपको। ठीक है बच्चों, एंड कोई भी डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट जो है, डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट बच्चों इलेक्ट हो जाएगी तो इसका मतलब ये नहीं है कि उनके ऊपर कोई, अ, रिस्ट्रिक्शन नहीं है, पाबंदी नहीं है, वो जो है किसी भी तरीके से रूल कर सकते हैं, नहीं, बिल्कुल भी नहीं। ठीक है बच्चों, तो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट जो है, it will, democratic government rules within limits set by constitutional law and citizens rights. तो बच्चों लॉ जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ है उसके हिसाब से हमारी गवर्नमेंट को फंक्शन करना पड़ेगा। साथ ही में लोगों के आप जो अधिकार हैं, राइट्स हैं, उनको छीन नहीं सकते हो। ठीक है, बिल्कुल भी ऐसा नहीं है, इतनी पावर नहीं मिली है आपको कि लोगों ने आपको इलेक्ट करा है तो आप उनके ही राइट्स जो है छीन लोगे, ऐसा नहीं कर सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पे बात समझ में आ गई है। एसेंशियल फीचर्स, ये चार फीचर्स बहुत ही अच्छे से बच्चों इनको याद कर लेना, बहुत Important Question है ये और ये आ सकता है एग्जाम में, पूरे चांसेस हैं। ठीक है, चलिए अब जो है क्विज अटेम्प्ट कर लेते हैं, क्विज नंबर 2। और यहाँ पे पहला क्वेश्चन है कि what kind of government does Myanmar have. Myanmar में कौन सी गवर्नमेंट है? Government elected by people, communist government, army rule या फिर मोनार्की? जल्दी से बताओ।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है बच्चों, DEMOCRACY के कुछ ड्रॉबैक्स बताने हैं, कुछ लूप होल्स बताने हैं कि DEMOCRACY कहाँ पर लैक करती है। Instability and delays, corruption and hypocrisy, politicians fighting among themselves, या फिर ऑल ऑफ द अबव। कौन सा रीजन हो सकता है? चलिए डिस्कस कर लेते हैं बच्चों। तो DEMOCRACY के ड्रॉबैक्स कौन-कौन से होंगे? देखिए यहाँ पे बच्चों इंस्टेबिलिटी रहती है, अस्थिरता रहती है और डिले भी आता है प्रोसेस में, थोड़ा धीरे-धीरे चलता है प्रोसेस, कुछ ज़्यादा ही तेज़ी से नहीं दौड़ता है, तो ऐसा तो है। करप्शन भी है, हिपोक्रेसी भी है और पॉलिटिशियंस भी आपस में झगड़ते रहते हैं, प्यार से तो नहीं रहते हैं, तो इस वजह से हम बोलेंगे ऑल ऑफ दी अबव। और बच्चों म्यांमार में कौन से टाइप की गवर्नमेंट मौजूद है? म्यांमार में बच्चों आर्मी रूल है, ठीक है, तो ऑप्शन सी जो है ना यहाँ पर सही है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो क्वेश्चन को रीड करिए, how does democracy improve the quality of decision making. तो बच्चों DEMOCRACY के अंदर डिसीजन मेकिंग का जो प्रोसेस है वो काफी स्लो होता है, काफी धीरे चलता है, जिस वजह से कुछ ऐसे भी लोग बोलते हैं कि देखिए डिसीजन मेकिंग इतनी स्लो है ना, इस वजह से इंस्टेबिलिटी आती है आपके सिस्टम के अंदर, इनएफिशिएंट है ये। बट बच्चों देखो धीरे धीरे डिसीजन बन रहा है ना, लेकिन उससे ना एक फायदा भी हो रहा है। बोलते हैं ना जल्दी का काम शैतान का, तो थोड़ा धीरे धीरे करो, वही तो बच्चों यहाँ पे डिसीजन मेकिंग जब एक स्लो प्रोसेस है तो that means कि एक क्वालिटी डिसीजन निकल कर आएगा, अच्छा सा डिसीजन लेकर निकल कर आएगा, ठीक है। अब बच्चों देखिए DEMOCRACY जो है, DEMOCRACY इज बेस्ड ऑन, किस चीज पे बेस्ड होती है? कंसल्टेशन, कंसल्टेशन एंड डिस्कशन। तो बच्चे एक तरह से कंसल्टेशन और डिस्कशन पे बेस्ड है। जब भी कोई डिसीजन बनता है तो बहुत से लोग आपस में जो है साथ में बैठकर एक दूसरे को कंसल्ट करते हैं, क्या ये चीज़ सही है, क्या ये गलत है, डिस्कस करते हैं उस चीज़ के ऊपर, मीटिंग्स होती हैं, डिस्कशंस होते हैं, बहुत से लोग इसमें पार्ट लेते हैं, हिस्सा लेते हैं और बच्चों उसके बाद जाकर कोई भी डिसीजन बनता है, ठीक है। And when a lot of people put their heads together. Put their heads together का बच्चों मतलब क्या है कि जब बहुत सारे लोग एक साथ बैठ के सोचते हैं, थोड़ा अपना दिमाग चलाते हैं, ठीक है, तो बच्चों उससे क्या होगा, they are able to point, able to point out possible mistakes in a, in any decision. ठीक है, तो बच्चों हम देखते हैं जब बहुत सारे लोग एक साथ एकजुट होकर काम करेंगे, ठीक है, they will put their heads together, तो उससे क्या होगा, वो जो है बच्चों कि-, कुछ भी पॉसिबल मिस्टेक्स जो भी किसी डिसीजन में लगती होंगी उनको पॉइंट आउट कर सकते हैं। जैसे सपोज हम दस लोग बैठे हैं, ठीक है, कोई एक बोलते हैं कि हम ना ये डिसीजन, एक कोई भी बंदा खड़ा होकर बोलता है कि हम ना ये डिसीजन लेने वाले हैं। अब बच्चों उसमें पाँच लोग तो ऐसे थे ग्रुप के अंदर जिनको कोई इसमें कोई गलती नहीं दिखी, वो कह रहे हैं अरे वाह वाह बहुत अच्छा डिसीजन है, है ना। लेकिन बच्चों हर किसी का दिमाग एक तरीके से नहीं चलता है, तो कुछ, अ, बाकी जो तीन चार रह गए थे उनमें से, अ, उन्होंने बोल दिया कि देखो हमें को, हमको तो ये भी मिस्टेक लगती है, किसी ने बोला हमको ये मिस्टेक लगती है। तो बच्चों ऐसे मिस्टेक्स कोई ना कोई तो पॉइंट आउट कर ही देगा, ठीक है, जो कि सही भी है। बहुत सारे लोग जब होते हैं तो अलग-अलग व्यू पॉइंट्स हैं, कोई ना कोई मिस्टेक तो ढूंढ कर निकाल लेगा और उससे बच्चों डिसीजन इंप्रूव हो जाएगा, राइट। अब बच्चों एक बात है, ठीक है, कि decision making takes a lot of time, बहुत ज्यादा समय लगता है इसके अंदर, लेकिन बच्चों there is a big advantage, ठीक है, there is a big advantage in taking time over, over एक सेकेंड, इंपॉर्टेंट डिसीजंस एज क्या होगा, as it prevents one from taking irresponsible और रैश डिसीजंस। जल्दबाजी में लिए गए डिसीजंस खतरनाक होंगे बच्चों, और इररिस्पॉन्सिबल तरीके से लिए गए डिसीजंस लेने से बचाता है ये टाइम टेकिंग प्रोसीजर, क्योंकि जब आप बहुत ज़्यादा समय लगा रहे हो तो ऑब्वियस सी बात है आप बहुत ज़्यादा फैक्टर्स को कंसिडर कर कर किसी भी डिसीजन पे पहुंचोगे, इररिस्पॉन्सिबल नहीं बनोगे, है ना, थोड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी से डिसीजन लोगे और रैश डिसीजंस नहीं लोगे कि कुछ भी, है ना, ये सब नहीं होगा। चलो अब जो है यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। यहाँ पे पूछा जा रहा है कि रॉबर्ट मुगाबे जो हैं उन्होंने जिम्बाब्वे में बच्चों जब वो एक तरह से पावर में आ जाते हैं तो कौन-कौन से स्टेप्स लिए थे कि वो पावर में रह जाएँ, पावर को रिटेन करके वहीं रुक जाएँ, कि अब उनको कोई नहीं निकाल पाए, अब वही बस राज करते रहें। तो बच्चों इन्होंने पता क्या करा, इन्होंने दे मेड चेंजेस, इनकी जो गवर्नमेंट थी they made changes in the constitution. Constitution में चेंजेस क्या कर दिए जिससे रॉबर्ट मुगाबे जो है he became more powerful and less accountable. More powerful and less accountable का क्या मतलब है बच्चों? देखिए कॉन्स्टिट्यूशन में बदलाव कर दिए गए जिसके बाद रॉबर्ट मुगाबे को ऐसा बोला कि रॉबर्ट मुगाबे को बना दिया, जो उनके जो हेड है ना उनको बहुत ज्यादा पावर्स दे दी और ज्यादा पावर्स दे दी जितनी पहले भी नहीं थी, और उनको लेस अकाउंटेबल भी बना दिया कि मतलब अब जो है ना लोगों को उनको जवाब इतना नहीं देना पड़ेगा, पहले जवाबदेही थे अब नहीं देना पड़ेगा अपने एक्शंस के लिए। ठीक है बच्चों, तो लेस अकाउंटेबल बना दिया है और, और ज्यादा पावरफुल बना दिया है, राइट। उसके बाद बच्चों देखिए, ऑपोजिशन पार्टी वर्कर्स हैरिस्ड, तो उनके साथ बुरा बर्ताव करा जा रहा था, उनको एक्सप्लॉइट करा जा रहा है, हैरेस करा जा रहा है, इल ट्रीटमेंट उनके साथ करा जा रहा है। एंड मीटिंग्स जो होती थी बच्चों इन ऑपोजिशन पार्टीज की, their meetings were also disrupted. Meetings को रुकवा देते थे, उनको डिसरप्ट कर देते थे, जाके रोक देते थे। ठीक है बच्चों, उसके बाद हम देखते हैं protest by public, protest by public and demonstration were made illegal, made laws to limit the right to criticize the president. तो बच्चों एक तरह से ऑब्वियस सी बात है, पब्लिक कोई खुश तो होगी नहीं कि आपने जो है ना लीडर को इतना ज्यादा पावरफुल बना दिया है, लोगों के राइट्स छीन रहे हो, तो बच्चों पब्लिक प्रोटेस्ट करेगी, ऑब्वियस सी बात है। लेकिन उसके लिए भी पहले ही सोच लिया और बोल दिया कि ये जो जितने भी पब्लिक प्रोटेस्ट, डेमोन्स्ट्रेशन, धरने, ये सारी चीजें होंगी ना, इनको क्या है, ये अब इलीगल हो चुकी हैं, ये लीगल है ही नहीं, तो आप कर ही नहीं सकते हो। ठीक है बच्चों, और एक तरह से कोई भी अगर प्रेसिडेंट को क्रिटिसाइज करना चाहता है तो उसका जो राइट है, उसका जो अधिकार है क्रिटिसाइज करने का, उसको भी छीन लिया गया बच्चों, उसको लिमिट कर दिया गया। साथ ही में बच्चों मीडिया, मीडिया की अगर बात करें तो मीडिया को कैसे यूज किया जाता था? मीडिया को बच्चों इस तरीके से यूज किया जाता था कि उन पे दबाव बनाया जाता था, फोर्स करा जाता था उनको कि आपको जो भी अपने पेपर्स में छापना है, जो भी कुछ लिखना है या बोलना है, हर चीज आपको रूलिंग पार्टी के फेवर में बोलनी और लिखनी पड़ेगी। और जितने भी बच्चों इंडिपेंडेंट न्यूज़पेपर्स, जर्नलिस्ट थे, तो उनको जो है हैरस करा गया, उनको डराया धमकाया गया जो भी मतलब एक तरह से प्रेसिडेंट के खिलाफ कुछ भी लिखते थे, ठीक है, तो उनको डरा धमका देते थे। तो बच्चों यहाँ पर एक फ्रीडम ऑफ प्रेस जो है वो भी छीन ली है इन लोगों ने एक तरह से। चलिए अब जो है क्विज को अटेम्प्ट कर लेते हैं और बच्चों क्विज का पहला क्वेश्चन क्या है? In which period did China face one of the worst famines that have occurred in the world? तो ये बच्चों हमारा क्विज नंबर थ्री है और इसके अंदर in which period, next question है बच्चों, when did Zimbabwe attain independence and from whom? तो जिम्बाब्वे को इंडिपेंडेंस कब मिली थी, आजादी कब मिली थी और किससे आजादी मिली थी, जल्दी से बता दो फटाफट से बच्चों, यहाँ पर अपने जवाब दे दीजिए। और चलिए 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 डिस्कस कर लेते हैं। तो बच्चों जिम्बाब्वे को इंडिपेंडेंस मिली थी 1980 में, किससे मिली थी? व्हाइट माइनॉरिटी रूल से मिली थी। तो ऑप्शन डी जो है ना यहाँ पे बिल्कुल ठीक है। तो बच्चों एक तरह से ब्लैक्स और व्हाइट्स जो रेसेस थी, रेसिज्म होता था और जो हमारी वाइट रेस थी वो एक तरह से एक्सप्लॉइट करती थी, हैरस करती थी ब्लैक रेस को, उनको वो इंफीरियर मानते थे, अपने आप को सुपीरियर मानते थे। तो बच्चों ये एक तरह से जो ये डिस्क्रिमिनेशन है या जो भी चीज़ है उससे आज़ादी मिलती है 1980 में जिम्बाब्वे को, और वाइट माइनॉरिटी रूल भी हट जाता है वहाँ से, ठीक है बच्चों। उसके बाद पिछला क्वेश्चन था कि चाइना के अंदर one of the worst famine, एक तरह से जो भुखमारी वाली सिचुएशन आ जाती है, कब आ गई थी? तो बच्चों ये आई थी 1958 से 1961 के बीच में, यानी कि ऑप्शन बी जो है बच्चों यहाँ पे बिल्कुल सही है, बिल्कुल ठीक है। चलिए आगे चलते हैं और हम जो है बच्चों एक तरह से जो features of democratic and non democratic government है, ठीक है, इनको डिस्कस करेंगे। तो थोड़ा सा पढ़कर आना कि डेमोक्रेटिक और नॉन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट के बीच का जो डिफरेंस है वो क्या होता है बच्चों। हम इसके पॉइंट्स बहुत सारे हैं, अभी नहीं डिस्कस करेंगे, नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। अभी हम अपना लास्ट क्विज अटेम्प्ट करेंगे, एक और क्विज है, इसको अटेम्प्ट कर लेते हैं फटाफट से।
चलो क्वेश्चन है, कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ क्या होता है? Provisions given in the constitution, law to make constitution, law to set up the constituent assembly या फिर नन ऑफ द अबव। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, who led a military coup in Pakistan in 1999? तो बच्चों कूप क्या होता है? मिलिट्री कूप इज लाइक जब आप, अ, मिलिट्री के दम पर क्या कर रहे हैं, कोई वायलेंट गवर्नमेंट के अंदर चेंज लाना चाहते हो, एक सडन चेंज लाना चाहते हो, ठीक है। चलिए बच्चों डिस्कस कर लेते हैं, फटाफट से डिस्कस कर लेते हैं हम इस चीज को। और हमारा जो पहला क्वेश्चन था वो क्या था? कॉन्स्टिट्यूशन लॉ क्या होता है बच्चों? कॉन्स्टिट्यूशन लॉ होता है ऑप्शन ए, प्रोविजंस जो कि कॉन्स्टिट्यूशन में दी जाती हैं, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन में जो पूछा गया है वो है कि मिलिट्री कूप पाकिस्तान में किसने लीड करा था 1999 के अंदर? तो वो थे बच्चों परवेज मुशर्रफ, इन्होंने लीड करा था, ठीक है। तो यहाँ पे बच्चों हमारे दोनों ही, अ, जो है हमने क्वेश्चंस को डिस्कस कर लिया है, सारे के सारे क्विज को भी अटेम्प्ट कर लिया है। अभी आपको क्या करना है, छोटा सा होमवर्क, आपको डेमोक्रेटिक और नॉन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट के बीच में थोड़ा सा डिफरेंस पढ़कर आना है। और हम जो है ना इस क्लास को कब कंटिन्यू करेंगे, मंडे को कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। चलिए अब जो है बच्चों आज हमने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करे हैं, कुछ करे हैं, कुछ जो है अभी नहीं करे हैं। और हमारी रिवीजन क्लास होगी कल नहीं बच्चों, कल तो संडे है ना, अब हमारी रिवीजन क्लास होगी मंडे को, किस टाइम पे, 1 बजे, इसी टाइम पे, ठीक है। चलिए तो हम लोग अब मंडे को मिलते हैं इसी समय पर, तब तक के लिए बच्चों टेक केयर एंड बाय।